मंसूरचक पंचायत के आधिकारिक कार्यालय में महागठबंधन के सभी नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक आयोजित। आगामी धरने पर हुआ चर्चा परिचर्चा। विदित हो कि वर्तमान समय में देश स्तर पे कई सारे ऐसे कार्यक्रम चल रहे हैं जो कहीं ना कहीं जातिगत, पार्टीगत और व्यवस्थागत वर्णित है। तस्वीर आज मंसूरचक प्रखंड के मंसूरचक पंचायत के आधिकारिक कार्यालय के सभा कक्ष से है, जहां महागठबंधन के नेताओं की एक दिवसीय महत्वपूर्ण बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में दर्जनों की संख्या में महागठबंधन के सभी घटकों के नेता पहुंचे। जानकारी देते हुए नेताओं ने बताया कि वर्तमान समय में महागठबंधन शोषित, पीड़ित, वंचित लोगों के लड़ाई को लेकर जिस प्रकार प्रतिबद्ध है और वर्तमान केंद्र की सरकार लगातार इन तमाम लोगों के मांगों की अनसुनी करती है, अनदेखी करती है, इसको लेकर अब महागठबंधन के सभी नेता और कार्यकर्ता प्रतिबद्ध हैं और आगामी 15 जून को हम लोग मंसूरचक प्रखंड मुख्यालय पर एक दिवसीय धरना का आयोजन करेंगे, क्योंकि वर्तमान समय में चाहे वह जाति आधारित जनगणना हो या अन्य कई लाभकारी योजना हो, जो केंद्र सरकार केवल अपने तमामी तमाम चुनावी वादों में तो चला रहे हैं, धरातल पर कुछ नहीं दिखती। पूर्व में कई सारे योजना थे जो मिल रहे थे और वर्तमान में वह बंद है, चाहे वह गरीब की बात हो, चाहे वह धनवान की बात हो, चाहे वह किसान की बात हो। हम लोग व्यापक स्तर पर पिछले कई महीनों से पंचायत स्तर पर घूम घूम कर वहाँ के जन समस्याओं को संग्रह किया है और अब उस सब धीरे धीरे समय आ गया है कि उन तमाम समस्याओं को पंचायत स्तर से उठाकर प्रखंड स्तर पर लाऊं और यहाँ से फिर प्रदेश स्तर तक स्तर तक पहुँचाऊं, जिससे कि लोग जागरूक होंगे कि लोगों को कौन सा अधिकार आज भी वर्तमान की जो सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, जो नहीं दे रही है। हम लोगों का मूल मंत्र ही है कि भाजपा भगाओ देश बचाओ, और इसी मूल मंत्र को लेकर हम लोग कार्य कर रहे हैं और इसी कार्यवाही के अनुरूप हम लोग आगामी पंद्रह जून को अपने पूरे दमखम के साथ जब प्रखंड मुख्यालय पर पहुंचेंगे तो वहां एक एक चीज़ों का खुलासा होगा। इसी को लेकर आज यह आधिकारिक बैठक आयोजित हुई और इस बैठक में हमारे जितने घटक के नेता आए हैं उन सबों ने यह सहमति दी, स्वीकृति दी कि हम लोगों को ही ज़रूर गरीबों की आवाज़ बनकर आगे आना होगा, क्योंकि जनता हमारे ऊपर विश्वास करती है, जनता हमें चाहती है, तभी तो हम लोगों ने उन्हें अपने दर्द को और अपने आभास को यहाँ तक पहुँचाने का एक मुहिम, एक जरिया दिया है। मंसूर चक से अनंत कुमार की रिपोर्ट।